और भाई क्या हालचाल, कैसा हो सभी? बढ़िया। स्वागत है आप सभी लोगों का हमारी एक और बेहतरीन video के अंदर। आज की video में हम top 5 ऐसे कैरेक्टर्स की बात करेंगे जो हमारी गन की पावर को जो है increase कर देते हैं, कहीं ना कहीं हमारी गन की जो है एक्यूरेसी को बढ़ा देते हैं, रेट ऑफ फायर को बढ़ा देते हैं और कहीं ना कहीं हमारी गन का जो है पावर बढ़ाए। ऐसे top 5 कैरेक्टर्स की आज जो है हम बात करने वाले हैं। एंड आज का video काफ़ी खास होने वाला है। मैं बहुत दिनों से इस video को बनाने की बात कर रहा था, बट कोई ना कोई इशू आ जा रहा था, मैं इसे नहीं बना पा रहा था। बट आज फाइनली इस video को मैं बना रहा हूं। एंड अगर आपने इस video को पूरा देख लिया तो आपकी गेम प्ले जो है दूसरे प्लेयर से काफ़ी ज़्यादा जो है अच्छी हो जाने वाली है। सारे कैरेक्टर्स अच्छे हैं, तो आइए कोई बिना देरी करे video की शुरुआत करते हैं हमारे सबसे पहले कैरेक्टर से। तो आप सभी को बता दूं, हमारा जो सबसे पहला कैरेक्टर है वो है लूना कैरेक्टर। इसका मैंने एक पोल भी डाला था, आप कम्युनिटी टैब में देख सकते थे कि मैंने जो है एक हिंट दिया था और बोला था इस कैरेक्टर का नाम बता दो। वहां पर काफी लोगों ने जो है गलत नाम दिया है, ठीक है। वहां पर आता था लूना कैरेक्टर, ठीक है। बाइक दी थी मैंने और बोला था कम्युनिटी टैब में कि भाई नाम बताओ, तो सबने अलग कैरेक्टर दिया, पर वहां पर आंसर था लूना कैरेक्टर का, क्योंकि लूना करके एक बाइक आती है, ठीक है। तो वो हो गई बात कम्युनिटी टैब की। अभी बात करें इस कैरेक्टर की एबिलिटी की, तो आप सभी लोगों को इस कैरेक्टर की एबिलिटी तो पता ही होगी, बट जिन लोगों को नहीं पता उन सभी को जो है एक बार बता दूं कि इसकी कुछ एबिलिटी ऐसे है कि जैसे आप फायर करोगे तो आपका जो फायर रेट है वो बूस्ट होगा और उसी के साथ वो फायर रेट आपका मोमेंट स्पीड में बदलेगा, ठीक है। यानी कि इस कैरेक्टर को लेने के साथ आप जो शॉटगन, आप सभी को पता है हम शॉटगन काफी यूज करते हैं, तो हमारी शॉटगन जो है वो क्या करती है कि हमारी जो स्पीड को बहुत कम कर देती है। तो जितने भी शॉटगन यूजर हैं उन सभी के लिए बहुत खास होगा, क्योंकि आप शॉटगन का जब इस्तेमाल करोगे तो आपकी मोमेंट स्पीड भी बढ़ेगी एंड आपका जो है रेट ऑफ फायर वो भी बढ़ेगा। तो ये इस कैरेक्टर की एबिलिटी है, नया कैरेक्टर है एंड बहुत सारे प्लेयर यूज करते हैं, तो आप इस कैरेक्टर को जो आपकी कैरेक्टर कॉम्बिनेशन के अंदर ऐड कर सकते हो। बात करें दूसरे कैरेक्टर की, तो सबसे पावरफुल कैरेक्टर वो है हयातो। इसकी एबिलिटी आप सभी को पता होगी कि जैसे जैसे आपकी एचपी कम होती जाएगी वैसे वैसे आपका डैमेज बढ़ता जाएगा। भाई इस कैरेक्टर का मैं रेगुलर यूज करता हूँ, ठीक है। 2-3 साल जितने भी साल से मैं खेलता हूँ इस कैरेक्टर का यूज करता ही करता हूँ, क्योंकि आप सभी को पता है हम जब भी फाइट करते हैं तो बंदा हमें मारता है और हमारी एचपी कम होती है, तो उस वक्त पर जो ये कैरेक्टर हमें बहुत ज्यादा काम होता है, क्योंकि हमारी जैसे एचपी कम हो जाती है ये अपनी गन का जो है डैमेज बढ़ा देता है, जिससे जो हम एनिमी को मार सकते हैं। तो यह काफ़ी अच्छी बात है और मैं इसका रेगुलर यूज़ कर रहा हूँ, आपको भी इसका यूज़ करना चाहिए। इसका एक एलाइट वर्जन भी आता है, आप उसे भी यूज़ कर सकते हो। आइए बात करते हैं हमारे थर्ड कैरेक्टर की। भाई दो कैरेक्टर हो चुके हैं, video पसंद आ रहा है तो video को जो है लाइक करें। और भाई लोग आप सभी लोग जो है comment नहीं करते हो तो यार मुझे काफी बुरा लगता है। आपको जैसे भी comment करनी हो अच्छी बुरी, बट comment करा करो, ठीक है। उससे जो हम दोनों एक दूसरे से कनेक्ट रहते हैं, मुझे पता चलता है कि आपको video कैसा लग रहा है, ठीक है। तो comment जरूर करें, बाकी लाइक सब्सक्राइब आप कर सकते हो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो। अभी बात करें थर्ड कैरेक्टर की, तो वो है स्टेफी कैरेक्टर। अभी बहुत सारे लोग इसका यूज़ नहीं करते, बट क्योंकि ये एक एक्टिव स्किल है और बहुत सारे कैरेक्टर एक्टिव है, इस वजह से लोग इसका इस्तेमाल नहीं करते। बट अगर आप चाहो तो इसका यूज़ कर सकते हो, क्योंकि ये जो एक सर्कल बनाएगा, इस सर्कल में रहते हुए आपकी गन की जो है बहुत सारी डैमेज बढ़ेगी। जैसे काफ़ी गन का जो आपका पावर बढ़ जाएगा, रेट ऑफ फायर, डैमेज वगैरह सब कुछ बढ़ जाएगा एक सर्कल में रहते हुए। एंड आपका जो है डैमेज, मतलब आपको कोई बंदा डैमेज देगा ना तो डैमेज भी बहुत कम लगेगा आपको। तो यह है इसका सबसे बड़ा फायदा है। दोस्तों हमारा फोर्थ कैरेक्टर है वो है रेफेल कैरेक्टर। अब रेफेल कैरेक्टर जो भी स्नाइपर यूजर है उन सभी को ये बहुत काम आएगा, क्योंकि यह जो आपकी गन को मतलब कि साइलेंसर लगा देगा, ठीक है। आपके पास साइलेंसर नहीं होगा तब भी जो आपकी गन के अंदर साइलेंसर लग जाएगा इस कैरेक्टर की वजह से। एंड हमारे बहुत सारे भाई लोग ऐसा है जो सिर्फ स्नाइपर का ही यूज़ करते हैं, जो AWM का यूज़ करते हैं, जो वन टैप के लिए डिजर्ट ईगल नहीं, एक वुड पेकर आती है तो वुड पेकर का इस्तेमाल करते हैं। तो उन सारी गनों में जो है आपको ऑटोमेटिक साइलेंसर लग जाएगा एंड आपके जो है एनिमी है उसे पता नहीं चलेगा कि बंदा कहाँ से मारा है। बट खास करके ये जितने भी वन टेप प्लेयर है और जो AWM player है उन सभी के लिए अच्छा है, क्योंकि अगर आप दूसरी कोई मतलब स्नाइपर गन यूज करते हो तो उसमें क्या होगा कि आप मारोगे तो एनिमी को पता चल जाएगा कि कहाँ से मार रहा है, तो कवर ले सकता है। बट अगर आप वन टेप मारोगे तो उसे पता भी नहीं चलेगा कहाँ से मारा एंड वो अपने दोस्तों को भी नहीं बता पाएगा कि गोलियां कहाँ से आ रही है, ठीक है। और सेम चीज AWM में भी है, एक गोली मारी 150 का डैमेज, तो उसमें भी जो बहुत काम आती है। बट दूसरी जो स्नाइपर गन है उसमें इतना ज्यादा कुछ खास काम नहीं आता। हमारा फिफ्थ कैरेक्टर है कैरोलिन, ठीक है, सबसे बेहतरीन कैरेक्टर भाई। अगर आप जो है शॉटगन का इस्तेमाल करोगे तो आपकी मूवमेंट स्पीड को जो ये बहुत ज्यादा बढ़ा देगा। काफी खतरनाक कैरेक्टर है, ठीक है। बहुत सारे शॉटगन यूजर जो इसका इस्तेमाल करते हैं उनकी मूवमेंट स्पीड भाई बहुत तगड़ी हो जाती है। मैं यह कहूंगा कि भाई नॉर्मल से भी ज्यादा हो जाती है। तो आप जो है अगर शॉटगन यूजर हो तो इस कैरेक्टर का जरूर इस्तेमाल करें, एक कैरेक्टर आपको बहुत ही ज्यादा हेल्प करेगा। तो दोस्तों यह थे हमारे टॉप 5 कैरेक्टर जो कहीं ना कहीं हमारे गन के पावर को बढ़ाते हैं। आज मैंने 5 कैरेक्टर बताया है। अगर इस video पर अच्छा रिस्पॉन्स रहा तो इसका पार्ट 2 भी बनाऊंगा, जिसमें और 5 कैरेक्टर आप सभी लोगों को बता दूंगा। तो यही था हमारा आज का video. अगर video पसंद आया हो तो लाइक share एंड subscribe करना मत भूलना।